स्वागत है आपका आज की वीडियो में। काफ़ी टाइम बाद वीडियो बनाने का मौका मिल रहा है। काम की व्यस्तता के कारण और समय ना मिल पाने के कारण मैं आपसे काफ़ी टाइम से मुखातिब ना हो सका। अब वीडियो बनाने का मौका मिला है तो चूकूँगा नहीं, हर तरह से बताऊँगा EV के बारे में। देखिए, electric व्हीकल्स को लेकर लोगों में बहुत बड़ा भ्रम भी फैलाया जाता है, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो। लोग कहने लग जाते हैं ये गाड़ी ली है आपने, ये तो आग पकड़ रही है, चाहे अच्छे ब्रांड की हो। ये गाड़ी ली है आपने, अरे इसका तो स्वाहा हो गया, बम ब्लास्ट हो गया, ये तो ये तो बम है एक तरह का। नहीं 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 नहीं। और फिर या फिर पॉजिटिवली कैसे फैलाया जाता है, जो मार्केट में गाड़ियां ही नहीं है उनके बारे बारे में, मतलब उनके बारे में कंप्लीट डिटेल डाल दी जाती है और वेटिंग पे डाल दिया जाता है। एक गाड़ी तो ऐसी भी है जिसको दो साल हो गए। पॉजिटिव तो उनके लिए हो गया कि उनके पास पैसा आ रहा है, नेगेटिव हमारे लिए हो गया कि हमने पैसा दे रखा है, दो साल से गाड़ी नहीं मिल रही साहब। EV के बारे में ये भी कहते हैं, भाई साहब लोग आप तो ले लिए, ये इसके पार्ट्स कहाँ मिलेंगे, इतने महंगे हैं, इसकी बैटरी कहाँ मिलेगी, बड़ी महंगी है। मतलब बहुत सारी बातें नेगेटिव हैं, एक दो बातें पॉजिटिव है, पर इस चीज़ का डिसीज़न हमें स्वयं लेना होगा। देखिए, मैं EV जो यूज़ करता हूँ, मैं क्यों करता हूँ? मैं यूज़ करता हूँ EV अपना बतौर सेकेंडरी व्हीकल। जाता हूँ, शान से जाता हूँ यार, पेट्रोल बचाने के लिए जाता हूँ, और अच्छा एवरेज दे रही है, अच्छी कंडीशन में है, अच्छी क्वालिटी की गाड़ी है, मेरे को आज तक कोई समस्या नहीं हुई। लोग भर भर के कमेंट कर देते हैं, भाई साहब आपने जिस कंपनी की गाड़ी ली है वो बर्बाद है, बेकार है, लेना मत, ये मत करना। अरे भाई, उसको चलाने का तरीका भी होता है, उसको चलाने का क्या तरीका होता है वो मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा, थोड़ा सा समय मिलने दीजिए। आज मुख्यतः हम बात करने आए हैं कि लोगों के कमेंट्स आते हैं, भाई साहब आपने देखा क्या वो वहाँ पे गाड़ी जल गई, आपने देखा क्या ये गाड़ी जो आपने देख रहे हो यहाँ, इसके अंदर है ना बैटरी फट गई और आग पकड़ ली। देखिए, मुख्य बिंदु कुछ होते हैं जिससे आप अपनी EV को बहुत सेफली यूज़ कर सकते हैं। मैं कहता हूँ सेफ यूज़ करने के आप ये अगर आठ बिंदु नोट कर लोगे ना, उस दिन आपको कोई चीज़ परेशान नहीं करेगी। किसी बंदे का कोई भी कमेंट आएगा ना, आप मुस्कुरा कर बस साइलेंट हो जाओगे, वही आपकी जीत है। रिप्लाई देने का कोई सेंस ही नहीं है, क्योंकि जो नहीं समझना चाहते हैं उनको समझाना बेकार है।
उनको बोलने दो, नेगेटिविटी फैलाने दो। आज हम बात करेंगे पहले पॉइंट की कि EV को सुरक्षित कैसे रखा जाए। तो सबसे पहला पॉइंट आता है इसका, हैव ए ब्रेक। आप जब भी गाड़ी चलाते हैं और चलाकर तुरंत आते हैं तो गाड़ी के लिए एक तरह से ब्रेक लेना ज़रूरी होता है। देखिए, एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। सेफ तो आपका मोबाइल भी नहीं है, लोगों के मोबाइल फट जाते हैं। आपने मोबाइल यूज़ किया, उसमें भी लिथियम आयन बैटरी है और कोई बैटरी नहीं है, बस फ़र्क इतना है कि वो छोटी बैटरी है। अब उसको आपने चार्जिंग पर लगा रखा है और आप उस पर गेम खेल रहे हो, यानी आप चार्ज भी कर रहे हो, एक तरफ से डिस्चार्ज भी कर रहे हो, दोनों रास्ते खोल रखे हैं आपने। तो जहां से वो चार्ज एंटर हो रहा है और जहां से वो डिस्चार्ज हो रही है, बैटरी के अंदर सर्कुलेशन चल रहा है, करंट फ्लो ज़बरदस्त चल रहा है। यानी कि गर्मी जो होती है ना, वो करंट की सुचालक होती है। मतलब ये समझ लीजिए हमारी इंजीनियरिंग की भाषा में heat is proportional to I square. इतना करंट का फ्लो ज़्यादा होगा उतनी वो गर्म होगी। अब इस चीज़ को समझने वाली बात है कि आप जब भी गाड़ी चलाकर आते हैं, गाड़ी को रख दीजिए, पंद्रह मिनट वेट कीजिए ताकि उसको थोड़ा सा ठंडा होने का मौका मिले। लिथियम आयन बैटरी है वो, मोटर भी ठंडी हो जाएगी। हालांकि काफ़ी एयर ही वेंट्स दे रखे हैं हर गाड़ी में, चाहे वो ब्रांडेड हो, चाहे वो मेरी वाली हो, चाहे आप वाली हो, चाहे वो कोई सा भी ब्रांड हो, इन सब में एयर वेंट्स होते हैं जिससे बैटरी को हवा लगती है और उससे ही वो ठंडी होती है। पर हमारे इंडिया में टेम्परेचर इतना ज़्यादा रहता है कि उसको ठंडा होने में थोड़ा समय लगता है, गर्म ज़्यादा हो जाती है, जल्दी ज़्यादा गर्म हो जाती है। और सीधी सी समझने वाली बात है कि जो भी गाड़ी या लैपटॉप या कंप्यूटर जो लिथियम आयन बैटरी पे चल रहा है, चाहे वो मोबाइल ही क्यों ना हो, अगर आप उसको यूज़ कर रहे हो तो आपके लिए आपके लिए सीधा एक सिद्धांत लागू होता है, या तो उसको सिर्फ चार्ज होने दो और चार्ज होने के बाद थोड़ा उसको ठंडा होने दो, ठंडा होने के बाद फिर आपको उसको यूज़ करना है ताकि उसकी बैटरी ओवर हीटेड ना हो। देखिए, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया है कि इनका थर्मल टेम्परेचर होता है, इंटरनल थर्मल जो टेम्परेचर होता है एक ग्रेडियंट तक होता है लिथियम आयन बैटरीज का। लिथियम आयन बैटरीज कितने प्रकार की होती है वो भी मैंने पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी है देख लीजिए, subscribe कीजिए मेरा चैनल ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके।
थर्मल टेम्परेचर एनएमसी का होता है लगभग लगभग डेढ़ सौ डिग्री और एलएफपी का होता है ढाई सौ डिग्री। और इस टेम्परेचर के ऊपर अगर हम बात करें, इससे अधिक टेम्परेचर होगा तो ज़्यादा चांसेस होते हैं कि बर्नआउट हो जाए वो या फट जाए। तो इससे बचना है तो एक ब्रेक लीजिए, गाड़ी चार्ज कर चला के आए हैं, रुक जाइए, उसके बाद इसको चार्ज करने रखिए। उसके बाद अभी आपने चार्ज से उतारिए, चार्ज से उतारते ही लेते नहीं भागना है, दस मिनट पंद्रह मिनट का ब्रेक दो और उसके बाद फिर इसको यूज़ करो। आते हैं सेकंड पॉइंट पे। देखो जी, हम गाड़ी चलाते हैं, मोबाइल भी चलाते हैं। अगर मोबाइल धूप में रखा रहेगा तो हीटअप होगा, फिर आप उस पर एप्लीकेशन यूज़ करोगे तो डबल हीटअप होगा। तो एक तो उसकी गर्मी जा रही है धूप की, और एक गर्मी आप जो उसके अंदर प्रोग्राम यूज़ कर रहे हो तो करंट फ्लो हो रहा है, तो heat is proportional to I square. तो चालक है ये गर्मी का, और गर्मी में फट सकती है। आपका चाहे मोबाइल हो चाहे कुछ भी हो, धूप से बचाना है तो इसको हीट से बचाना है, इसको भी धूप से बचाना है। कोशिश कीजिए कि आप इसको गाड़ी को जब भी चलाकर जा रहे हैं कहीं, चाहे नहीं भी चला रहे हैं, शेड में खड़ा करें, छाया में खड़ा करें। कहीं छाया हो, पेड़ की छाया हो, आपने जाना है 20 मिनट 25 मिनट का काम है, करके आ गए। आपको एक घंटा या ऑफिस जा रहे हैं, आप सुबह से शाम तक खड़े कर रहे हैं, उस समय कोशिश कीजिए आप इसको छाया में खड़ी करके पार्क करके फिर जाएं, ताकि इसका थर्मल टेम्परेचर ना बढ़े बैटरी का, वो बढ़ेगा तो नुकसानदायक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप गाड़ी हमेशा छाया में रखें। मोबाइल जैसे अपन छाया में कर लेते हैं ना, ठंडा होता है थोड़ा सा, उसको कोशिश करते हैं कि छाया में रख दे यार, थोड़ा बंद करके रख दे। वैसे ही इस गाड़ी के साथ भी आपको सेम थिंग अप्लाई करनी है, जेन्युइनली अप्लाई करनी है, तब ये गाड़ी सेफ है। अब इसका आता है थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट आता है आप कनेक्शंस को, चार्जिंग कनेक्शंस को प्रॉपरली यूज़ करें। मोस्टली क्या होता है, हम लोग चार्जिंग पिन यूज जो यूज़ करते हैं उसको सिंपल कनेक्ट किया, पट से बटन ऑन किया और वो कनेक्टर लग गया नहीं लग गया या कैसे कनेक्ट हुआ है ये नहीं चेक करते। कभी भी इसको जब चार्जिंग पे रख रहे हैं प्रॉपरली उसको इंसर्ट करें, लॉक चेक करें, उसको टाइट फिट करें, लूजिंग कहीं ना रहने दें। और उसके बाद जहां से आपने पावर ले रहे हैं उस पॉइंट को भी चेक करना है।
उसको भी ढीला नहीं छोड़ देना। अगर ये नहीं है कि उसकी पिनें हिल रही हैं या वो काला पड़ा हुआ है, उसमें हल्की हल्की स्पार्किंग हो रही है, अपन भूल गए, नहीं, या तो वो चार्जर फूक देगा या फिर आपकी गाड़ी के अंदर आग पकड़ने की तैयारी कर लेगा, क्योंकि उसमें चार्जिंग हो रही है बार बार, स्पार्किंग हो रही है बार बार, और चार्जिंग भी हो रही है। तो चार्जिंग हो रही है तो वो हीट जनरेट हो रही है, स्पार्किंग हो रही है तो उससे भी हीट जनरेट हो रही है। दोनों point against the battery, against the vehicle health, against you, वो एक फिजिकल डैमेज हो जाएगा। मोस्टली क्या होता है, अभी आपने मेरा पिछला एक वीडियो देखा हो जिसमें गाड़ी का एक चार्जिंग कनेक्टर बैटरी से जो चार्ज, क्योंकि ये स्वाइपेबल बैटरीज हैं, हम बार बार उसको निकालते हैं तो मोस्टली क्या होता है, ढीले हो जाते हैं। आप उसको प्रॉपरली चेक करते नहीं हो, चार्जिंग के लिए निकाल ली सब, उसके बाद फिट करी नहीं करी, और जैसे करी और वो चल दिए, तो वो बिग प्रॉब्लम इन मैग्नस। वो एक वीडियो है मेरा, अगर आपने नहीं देखा तो वो ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ, देख लेना। उसमें था कुछ भी नहीं, सिंपल बताया कि ये कनेक्टर प्रॉपरली इंसर्टेड नहीं था, तो ना तो वो चार्ज कर रहा है ना गाड़ी ऑन हो रही है, बार बार एक बार ऑन हो गई, दूसरी बार फिर ऑन नहीं हुई, फिर उसके बाद दिक्कत आ रही है, हल्की हल्की लाइट आ रही है, हल्का सा स्पार्किंग टाइप जैसे होता है ना, जब लाइट यूँ ब्लिंक करती है वो कर रही है, तो ये बहुत बड़ा कॉज हो जाता है गाड़ी में आग लगने का। आप उसको प्रॉपरली लॉक को चेक करते रहें टाइम टू टाइम, भले आप उस स्वाइपेबल बैटरी को बार बार ना निकालते हो, पर उस कनेक्टर को, क्योंकि उन्होंने कनेक्टर दे रखा है ना, उसको वीकली चेक कर लें, अगर पॉसिबल हो तो डेली चेक कर लें। मैं तो कहूँगा डेली चेक करना चाहिए। अगर वो कनेक्शन लूज रह गया तो बहुत बड़ा कांड कर सकता है, वो भी हमारे लिए नेगेटिव है। अच्छा, इसके अंदर ही एक पॉइंट आता है, प्रॉपर अगर आपके घर की अर्थिंग नहीं है तो आप चार्ज तो करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे। अगर कहीं कोई बड़ा जर्क आया लाइट का, एक मतलब क्योंकि एसी करंट है, एक हल्का सा भी करंट ने ऊपर नीचे करा तो वो जब लोगों के घर के TV, fridge, refrigerator, high voltage आ गया, सब गाड़ी वो घर के उपकरण जले। जब हम ये देख लेते हैं तो हमें ये भी देखना होगा कि कहीं ऐसा नहीं हो उस समय ये गाड़ी भी जल जाए या चार्जर जल जाए, क्योंकि चार्जर तो पहले ही पहले ही कनेक्टेड होता है। तो इस चीज़ को भी समझना ज़रूरी है कि आपके घर में अगर अर्थिंग है ना, तो जितना भी ओवर चार्ज आया हुआ है उस सबको वो अर्थ कर देगा। अब इसके बाद आते हैं हम चौथे पॉइंट पे। चौथा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। होता क्या है, एक कंपनी के अंदर अपडेटेड मॉडल आ रहे हैं, अब अपडेटेड मॉडल आ रहे हैं तो मैंने एक कंपनी से दो गाड़ियाँ उठा ली सब। परंतु स्थिति क्या है, हर एक की कैपेसिटी, हर एक का तरीका वो अलग है। मतलब उसका चार्जर कनेक्टर अलग है और इसका चार्जर कनेक्टर अलग है। आप तो कहोगे गाड़ी तो सेम है, गाड़ी सेम है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप तो लगा दो चार्जिंग पे यार। नहीं, ये गलती मत करना। उन्हीं गाड़ियों के सिमिलर चार्जर आते हैं, वो हम मार्केट से ले रहे हैं या हम किसी दूसरी के गाड़ी का चार्जर अपने इसमें देख लिया, कनेक्टर मैच कर जाएगा, हाँ कर जाएगा, लगा दिया सब, वो बहुत बड़ा कांड कर जाएगा कभी। आप हमेशा अपनी गाड़ी के साथ जो चार्जर मिला है उसी को यूज़ करें। आपने देखा होगा मोबाइल में भी मोस्टली ऐसा होता है, सी पिन देखते हैं, क्योंकि हाँ सी पिन है, हाँ है, लगा दे भाई चार्जिंग पे। पता लगा जिस चार्जर से आप चार्ज करते हो मोबाइल को, वो चार्जर है 20 वाट का, और आप जिस मोबाइल अपने जिस फ्रेंड के यहाँ गए हो उसका मोबाइल है 50 वाट का, लगा दिया सब, आधे घंटे में पता लगा पट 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 धमाके हो गए, मोबाइल में फट गया। क्यों फट गया? वो 50 वाट का था भाई। उसकी एक टेक्निकल टर्म होती है लिखी हुई ऊपर, वो भी पढ़ना ज़रूरी होता है। वो पढ़ने के बाद ही पता लगता है कि हाँ ये चार्जर सही ग्रेड का है और मेरी गाड़ी का है, मेरी गाड़ी के लिए ही यूज़ हो रहा है। उसकी भी नॉलेज होनी चाहिए। मोबाइल में भी ऐसा ही करें आप, नहीं तो क्या होता है मोस्टली आपने चार्ज कर लिया, अभी तो वो डैमेज हो गया सेल, अब वो डैमेज हो गया, वो बार बार हीट अप हो रहा है अंदर, आप देख रहे हो बार बार मोबाइल हीट हो रहा है, तो या तो उसके वो दुकानदार के पास जाओगे तो वो कहेगा बैटरी बदल देता हूँ क्योंकि बैटरी गई इसकी। आप कहोगे नहीं थोड़े दिन रहने दे, और उठा के रख दिया मोबाइल को, पता लगा वो वहीं दूसरे दिन स्वाहा हो गया। तो यूज़ प्रॉपर चार्जर, ये चौथा पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अपनी गाड़ी का चार्जर ही यूज़ करें, किसी और का चार्जर अपनी गाड़ी में ना लगाएं, ना ही अपने चार्जर को किसी दूसरी गाड़ी को चार्ज करने के लिए दें, क्योंकि उसकी गाड़ी में कांड हो गया यार, बोले तेरे चार्जर के कारण कांड हो गया, तो आपकी भी एक, अरे electric गाड़ी, ये नेगेटिव पॉइंट बन जाते हैं। फिर मैं प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ आपको, अपनी गाड़ी का चार्जर यूज़ करो। अब इसका आता है पांचवा पॉइंट। आपने वीडियो में देख ही लिया होगा, मेरे पीछे दो बिल्ली के बच्चे मस्ती कर रहे हैं, कभी इधर उधर भाग रहे हैं, वो भी इंजॉय कर रहे हैं, मैं भी इंजॉय कर रहा हूँ। <laughs> चलिए पांचवा पॉइंट आता है फास्ट चार्जिंग का। मोस्टली लोग डिमांड करते हैं कि काश अब फोर व्हीलर हो चाहे टू व्हीलर हो, अभी कई ऐसी गाड़ियों में है कि फास्ट चार्जर आ गए। तो देखिए फिर वही फार्मूला याद कर लीजिए, हमने तो इंजीनियरिंग करी है, हमने तो शुरू से पढ़ा है, और जो बंदा अभी फिजिक्स भी पढ़ रहा है तो उसको ये अंडरस्टूड होगी बात। साइंस स्टूडेंट्स ध्यान से सुनो, H is proportional to I square, heat is proportional to current, current का स्क्वायर।
तो मतलब इस चीज़ को समझने वाला खुद समझ जाएगा कि उसको क्या करना चाहिए। आप ओबियसली उसको जितनी पावर ज़्यादा तेज दोगे ना, सेल तो चार्ज होगा, पर हीट उतनी ही ज़्यादा एक्सपेंड होके बनेगी, ज़्यादा होगी। तो ऐसे में कोई सेल गड़बड़ होगा तो वो फट सकता है, fire में आ सकती है गाड़ी। अवॉइड करो, मतलब आप इनको जितना अवॉइड कर सकते हो करो। आप ये देखो कि अपने घर के स्लो चार्जर से आराम से, चाहे फोर व्हीलर हो, अभी जैसे एक मतलब कुछ गाड़ियों के नाम ले लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए मैं नहीं जानता, पर फिर भी मैं ले रहा हूँ। कॉमेट है, उसके साथ फास्ट चार्जर ही नहीं है, आप फास्ट चार्ज ही नहीं कर सकते आप, क्योंकि वो सिटी कार है, उनको पता है मैन्युफैक्चरर को, इसको मेरे को सिटी में ही चलवाना है लोगों से। ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ, एक सौ नब्बे तो मैंने खुद टेस्ट करी है। मेरा वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो वो जाके पिछली वीडियो को देख सकते हो आप, क्योंकि EV सेगमेंट में ही ये सारे वीडियो मैंने डाले हुए हैं। एमजी कॉमेट का सबसे बड़ा और प्लस पॉइंट यही है, और टाटा भी यही कहता है, जितना संभव हो उतना आप उस गाड़ी को स्लो चार्ज करो। आप गाड़ी को स्लो चार्ज करोगे, साइलेंटली सब सेल जितने भी उसके अंदर, चाहे एलएफपी हो चाहे एनएमसी हो, वो इजी इजी आराम से चार्ज होंगे। फास्ट चार्जिंग में क्या होगा, एक सेल तो चार्ज हो गया और एक सेल ओवर चार्ज हो गया, एक सेल बिल्कुल चार्ज नहीं हुआ, एक सेल 50% चार्ज हुआ, क्योंकि this is the combination of series and parallel cells, चाहे वो लिथियम आयन में एनएमसी हो चाहे वो एलएफपी हो, किसी भी तरह की बैटरीज हो, इनके अंदर ये चीज़ें रहती हैं। तो अवॉइड फास्ट चार्जिंग, आप फास्ट चार्जिंग अवॉइड कर दो। फास्ट चार्जिंग जो होती है ना, वो आपकी गाड़ी की हेल्थ के लिए भी सही नहीं है और सेल की हेल्थ के लिए भी सही नहीं है। जितना स्लो चार्ज होगा, स्लो एंड स्टडी जाएगा, बढ़िया गाड़ी चार्ज करेगा। अब इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है आपका अवॉइड कैरिंग फ्लेमेबल्स। ये नहीं कि आप इन गाड़ियों के ऊपर गैस की टंकियां रख के ले जा रहे हो, ये उसके लायक भी नहीं है, ठीक है। आप पेट्रोल की, अरे वो दोस्त ने कहा पेट्रोल की एक लीटर की बॉटल भरवा के ले आता हूँ, ले गए साहब, इसमें डिग्गी खोली, कैमरे से बचाते बचूते कैसे भी आपने नोजल से पेट्रोल भरा और चल दिए। वो अगर लीकेज हो गई ना, तो ये कहीं भी अगर लिक्विड उनके टर्मिनल के ऊपर गिरा और कनेक्टिविटी में आया तो स्पार्किंग करेगा।
और आग पकड़ लेगा। फ्लेमेबल तो तुरंत आग पकड़ता है, फूंक मारेगा पूरी गाड़ी को। तो अवॉइड फ्लेमेबल्स नहीं कैरी करना। पानी की बॉटल रखनी है, आप उसके अंदर चेक कर लो कि पानी की बॉटल अच्छे से कैप टाइट करी हुई हो। मतलब आपको हर तरह से प्रोटेक्शन रखना है। आपको ये नहीं है कि पानी रख लिया और वो पता लगा अंदर टपक रहा है पानी और सर्किट के ऊपर जाके गिरा या किसी प्लेट के ऊपर जाके गिर गया, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बना हुआ है, जहां अगर उसके टच हुआ नहीं, काम तमाम है। तो जी चलिए अब सातवें बिंदु की ओर चलते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट, जो आप गाड़ी खरीद रहे हो वो ब्रांडेड होनी चाहिए, पहली बात। अब वो ब्रांडेड है और मान लीजिए कोई लोकल मैन्युफैक्चरर भी बना रहा है, तो सबसे पहले आपको जो जानकारी लेनी है वो एक ही चीज़ की लेनी है कि उसकी बैटरी पे वारंटी कितनी मिल रही है, क्या वो इंश्योरेंस जीरो डेप पे कवर हो रहा है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पूरी तीन साल की वारंटी या पाँच साल की वारंटी या आठ साल की वारंटी अगर वो दे रहे हैं, तो अगर आप उस वारंटी को कैरी करते हैं इस कंपनी की तरफ से, तो आप निश्चित होके अपनी गाड़ी लीजिए, क्योंकि उस गाड़ी में अगर कोई भी समस्या आएगी वो बैटरी वारंटी कवर करेगी। पर वारंटी भी कब कवर होगी? जब आपको उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो पूरी पढ़नी होगी। ऐसा नहीं है कि आप ये शॉर्ट सर्किट हो गया तो वारंटी कवर कर देंगे, फिजिकल डैमेज हो गया तो वारंटी कवर कर देंगे। तो वो चीज़ भी आपको बहुत बारीकी से पढ़नी है। आप हमेशा इस चीज़ को ध्यानपूर्वक रखें कि आप जो गाड़ी ले रहे हैं वो इंश्योरेंस में पूरी कवर होगी, ज़ीरो डेप पे कवर होगी और साथ के साथ वारंटी में पूरी कवर होगी, तो आपका गाड़ी लेना सही मायनों में सफल होगा। एक आठवां पॉइंट मैं ऐड ऑन कर देता हूँ, इम्पॉर्टेंट वैसे बनता तो नहीं है, गाड़ी मेंटेन रखें। गाड़ी मेंटेन से मेरा तात्पर्य है खड्डे देखे तो कुदानी नहीं है। बैटरी अगर आपकी उठा रहे हो आप और ले जा रहे हो अंदर, तो ज़ोर से पटकनी नहीं है, नहीं तो कोई सेल पंचर हो जाएगा ना, पूरे घर को ले बैठेगा वो। अभी बीच में एक ऐसा हादसा हुआ जिसमें एक घर पूरा फूक गया। घर छोड़ो, जो जिम्मेदार आदमी है उस बेचारे ने बैटरी चार्ज कर रखी, गलती उसकी नहीं होगी, वो उसका पूरा कारखाना ही जल के फूक गया। तो भैया नाम तो नहीं ले रहा हूँ मैं, देखो बाकी समझदार समझ जाते हैं कि इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। मेंटेन करिए, सर्विस टाइम टू टाइम कराइए। अगर आपको गाड़ी के लिए बता रखा है हज़ार किलोमीटर पे सर्विस पहली होनी है तो होनी है, दूसरी आपकी पंद्रह हज़ार पे होनी है, दस हज़ार पे होनी है, पाँच हज़ार पे होनी है, जो भी मेंशन है, जो भी टाइम ऑफ पीरियड, जो भी टाइम जो उसमें दे रखा है, उस टाइम पीरियड में आप अपनी गाड़ी मेंटेन करें।
ये चीज़ों का अगर हम ध्यान रखेंगे ना तो बहुत कुछ हम बचा सकते हैं। नहीं तो बदनाम कौन होता है? क्या आपने electric गाड़ी ले ली, electric फूंक दी आपने? हमने तो पहले ही मना किया था electric गाड़ियों का दौर नहीं है, पार्ट्स मिलते नहीं है, सब चीज़ें मिलती हैं, सब चीज़ें, सिर्फ प्रिकॉशंस वो इंपॉर्टेंट होते हैं। क्या अपनी गाड़ी के अंदर नहीं रखते आप? पेट्रोल व्हीकल, डीजल व्हीकल जो भी आपके घर में है, क्या उसमें आप नहीं रखते? बिल्कुल रखते हैं ना, तो इसमें भी रखिए आप। जितना आप अपनी गाड़ी की सार संभाल करेंगे, जितनी इज्जत उसकी करेंगे, गाड़ी आपको ही उतना बेनिफिट देगी और गाड़ी उतनी ही आपकी इमेज बनाएगी। और इसमें एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट क्या है, आपने गाड़ी का टायर प्रेशर भी चेक करते रहिए। टायर प्रेशर आपने रखा हुआ नहीं है, वो कम है, आप रेस दे रहे हैं, गाड़ी की मोटर पे जोर पड़ रहा है, गर्म होगी तो ज़्यादा दिक्कत करेगी, एफिशिएंसी घट जाएगी उसकी, एवरेज कम हो जाएगा बहुत। और जहाँ उसकी मोटर गर्म हुई, जैसे ही गाड़ी की मोटर गर्म हुई, आपको स्पीड भी कम लगेगी, आपका एवरेज भी कम आएगा, आपकी बैटरी भी मतलब जल्दी यूज हो जाएगी। आप दोष किसको देंगे? electric है। अरे भैया आप पेट्रोल चलाते थे, आपका कभी तो एवरेज आता था चालीस और अब आ रहा पच्चीस, क्यों? तो ये चीज़ें नोट करने लायक होती हैं हर गाड़ी के अंदर कि आप उसका टायर प्रेशर भी मेंटेन करके रखिए। बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। बजाय नेगेटिव कमेंट करने के आपको जो अच्छी जानकारी पता है वो ज़रूर लिखिए। ये मत लिखिए कि ये तो गाड़ी बेकार है, ये तो electric लेनी ही नहीं चाहिए, ऐसे घटिया कमेंट मत करा करो। आप उसके बारे में अगर जानते हो, आप नॉलेज रखते हो, तो आप उसके बारे में दो पॉइंट और ऐड ऑन करके बताना कि ये किया जाए तो इससे गाड़ी का एवरेज भी बढ़ता है, ये करने से गाड़ी की लाइफ बढ़ती है, ये कर लेना चाहिए अगर आपको इसमें ये समस्या आ रही हो तो वो पॉजिटिविटी बनाता है। आप गाड़ी चाहे कोई भी लो, मैं किसी ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ना मैं किसी गाड़ी का या किसी ब्रांड का आ, मतलब जो है ना प्रमोटर हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। ना मैं किसी शोरूम का ओनर हूँ, ना मैं किसी कंपनी का मालिक हूँ। मैं बतौर youtuber, बतौर इंजीनियर आपको ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। ये सारी इन्फॉर्मेशन मेरे एक्सपीरियंस से, मेरी एजुकेशन से और मेरे साथियों के पास जो जो वाहन है उनसे मैंने चलाकर प्राप्त किए हैं। तो जो पचास साल का निचोड़ है वो आपके सामने है। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो like करना, आ, कमेंट करना, इसमें अगर आपको और कुछ नॉलेज है तो, और अपने दोस्तों के साथ share ज़रूर करना। तो मिलते हैं फिर किसी अच्छे से वीडियो में। Till then take care, bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।